नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। बात करने वाले हैं बाजार के अंदर जिस तरीके का मोमेंटम आपने कल देखा। देखिए कल थर्सडे था, कहने का मतलब ये है कि कल वीकली ऑप्शंस एक्सपायरी थी, तो वीकली ऑप्शंस एक्सपायरी के दिन आपको इसी तरीके की उठापटक अक्सर देखने को मिलती रहती है। तो बाजार के अंदर इतना तगड़ा मूवमेंट आपने देखा कल के दिन, तो आज किस तरीके की एक्शन जो है आपको बाजार के अंदर देखने को मिल सकती है। तो पहली बात तो ये है कि किन किन शेयर्स के अंदर हम लोगों को जो खबरें दिखाई दे रही है, जो बाजार बंद होने के बाद में आई है, उन पर किस तरीके का रिएक्शन आज के दिन आपको देखने को मिल सकता है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों अमेरिकी बाज़ारों के तरफ से किस तरीके के संकेत हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं। देखिए कल के दिन जो भी कारोबार हुआ, ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न आपको बनते हुए नजर आए, बट अगर इससे पहले की देखने की कोशिश करें तो अमेरिकी बाज़ारों के अंदर आपको ऊपर की तरफ ही मोमेंटम देखने को मिल रहा था। तो कल अमेरिकी बाज़ारों के अंदर काफ़ी जो है आपको उठापटक देखने को मिली है, गिरावट देखने को मिली है, लगभग एक सौ तिरपन पॉइंट गिरकर बंद होता हुआ नजर आया। अब दोस्तों संकेतों को पढ़ने की कोशिश करते हैं तो अमेरिकी बाज़ारों के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली है। काफ़ी सारे मार्केट ऐसे हैं जो विश्व के, जिनके अंदर हम लोगों को कल के दिन गिरावट देखने को मिली, और नैस्डैक के अंदर भी आपको काफ़ी तगड़ी गिरावट देखने को मिली है, लगभग 409 पॉइंट की गिरावट इसके अंदर हम लोगों को दिखाई दी थी। और अगर विक्स की बात करें तो ज़रूर ये हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। अगर बात करें बॉयस्वा की तो इसके अंदर लगभग सत्रह सौ चौदह पॉइंट की गिरावट इसके अंदर हम लोगों को देखने को मिली। डेक्स की बात करते हैं तो इसके अंदर हम लोगों को पॉजिटिव नेस देखने को मिल रही है। कैक की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हम लोगों को ग्रीन दिखाई दे रहा है। तो काफ़ी सारे मार्केट ऐसे हैं जिसके अंदर हम लोगों को मिला जुला कारोबार देखने को मिला है, बट अगर ओवरऑल आप क्यूज़ देखने की कोशिश करेंगे तो आपको नेगेटिव ही दिखाई दे रहे हैं। काफ़ी सारे मार्केट के अंदर हम लोगों को नेगेटिव सेंटीमेंट्स बनते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखते हैं कि इंडेक्स फ्यूचर में इस समय जो है किस तरीके का ट्रेड सेटअप हम लोगों को दिखाई दे रहा है। देखिए सबसे पहले बात करेंगे यूएस थर्टी की, तो उसके अंदर हम लोगों को इस समय ग्रीन में कारोबार होता हुआ नजर आ रहा है। यूएस फाइव हंड्रेड की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हम लोग को हरियाली दिखाई दे रही है। स्मॉल कैप 2000 की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हरियाली दिखाई दे रही है। F T S C hundred की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोगों को पॉजिटिवनेस दिखाई दे रही है। निकई की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हम लोगों को ग्रीन में ही कारोबार होता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें अपनी निफ्टी फिफ्टी की, तो निफ्टी फिफ्टी के अंदर फिर दोबारा से आपको गिरावट का संकेत दिखाई दे रहा है। कहने का मतलब ये कि निफ्टी फिफ्टी आपको एक बार फिर नीचे ओपन होता हुआ नजर आ सकता है। 114 पॉइंट की गिरावट इसके अंदर अभी तक हम लोगों को देखने को मिल रही है। अब दोस्तों बात करते हैं खबरों वाले शेयर के बारे में, तो किन किन शेयर्स के अंदर हम लोगों को इस समय जो है खबरें दिखाई दे रही हैं। तो दोस्तों जो भी मैं शेयर आपको बता रहा हूँ इनके अंदर जो खबरें हम लोगों को दिखाई दे रही हैं ये बाज़ार बंद होने के बाद में आई है, तो कहीं ना कहीं इनके अंदर हम लोगों को उसी तरीके का रिएक्शन देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले बात करेंगे गेल कंपनी के बारे में। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से लगातार इस कंपनी का प्रदर्शन रहा है तो अच्छे खासे रिटर्न भी अब तक हम लोगों के बने हैं। ऊपर के लेवल से बेशक से ये stocks हम लोगों को हल्का होता हुआ नजर आ रहा है, बट अगर जब भी मार्केट के अंदर हम लोगों को ये गिरावट थमती हुई नजर आएगी तो कहीं ना कहीं रैली भी इस stocks के अंदर आपको सबसे पहले देखने को मिलने वाली है। तो फिलहाल मैं रांची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के तहत जो है एक एग्रीमेंट साइन किया है। तो बायोगैस प्लांट जो है लगाने जा रहे हैं, तो जिसकी वजह से हमें कहीं ना कहीं stocks के अंदर भी एक अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है अगर मार्केट के अंदर हम लोगों को रैली देखने को मिली तो। बट अगर टोटल मार्केट आपको गिरता हुआ नजर आया, उसके अंदर और भी गिरावट हम लोगों को देखने को मिली, तो ये stocks भी आपको जो है प्रॉफिट बुकिंग दिखाता हुआ नजर आ सकता है। बट फिलहाल में जो खबर आई है वो बाजार बंद होने के बाद में हम लोगों को दिखाई दे रही है, तो ये stocks भी चर्चाओं में रहने वाला है। इस stocks को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं एक और कंपनी के बारे में, तो जियोसिल कॉरपोरेशन लिमिटेड काफ़ी बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। भारी उठापटक इस stocks के अंदर भी हम लोगों को देखने को मिल रही है। तो कंपनी क्या काम कर रही है? कंपनी कर रही है फंड रेजिंग। तो ये जो बड़ी खबर निकल के आई है कल बाजार बंद होने के बाद में आई है। तो लगभग 2.50 बिलियन रुपीज़ के आसपास फंड रेज ये कंपनी करने वाली है। तो कहीं ना कहीं भारी उठापटक इस stocks के अंदर भी हम लोगों को देखने को मिल सकती है। इस stocks को भी आज आप अपने रडार पर रख सकते हैं। ये stocks भी आज चर्चाओं में रहने वाला है। दोस्तों बात करेंगे अगली कंपनी के बारे में, तो जुआरी एग्रो केमिकल्स। इस stocks के अंदर भी एक बड़ी खबर निकल के आई है, वो भी बाजार बंद होने के बाद में। इनका एक प्लांट है एनपीके बी प्लांट, उसको शट डाउन कर दिया गया है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हम लोगों को लग रहा है कि भारी उठापटक इस कंपनी के अंदर भी देखने को मिल सकती है। देखिए ये शट डाउन किया किस वजह से है, तो रॉ मटेरियल का जो है सही तरीके से अराइवल नहीं हो पा रहा था, उपलब्ध नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से इस जो है प्लांट को शट डाउन करना पड़ा। तो कहीं ना कहीं इस stocks को भी जो है आज अपने रडार पर रख सकते हैं। इस stocks के अंदर भी आज आपको भारी उठापटक देखने को मिल सकती है। तो ये stocks भी आज चर्चाओं में रहने वाला है। दोस्तों बात करेंगे अगले शेयर के बारे में, अगली कंपनी के बारे में, तो जंसार टेक्नोलॉजी। देखिए इसके अंदर भी एक बड़ी खबर निकल के आई है। ये बड़ी खबर बाजार बंद होने के बाद में आई है, देर रात ये बड़ी खबर जो है हम लोगों को अवेलेबल हो पाई है। तो फिलहाल में क्या है कि इसका मर्जर हो रहा है, एक कंपनी है यूएस बेस्ड। तो कहने का मतलब ये है कि इस stocks के अंदर भी आज आपको भारी उठापटक देखने को मिल सकती है। तीन सौ पाँच रुपये के आसपास ये स्टॉक इस समय कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। कल के दिन भी आपने इसके अंदर गिरावट देखी थी, लगभग तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट इस stocks के अंदर हुई थी। तो आज ये stocks भी आपके रडार पर होना चाहिए। इस stocks के अंदर भी बड़ी हलचल आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों बात करेंगे अगली कंपनी के बारे में, तो ONGC। देखिए कल के दिन stocks के अंदर क्या कुछ हुआ, पॉजिटिवनेस आपको देखने को मिल रही है। जिस तरीके से मार्केट के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी, बट ये stocks हम लोगों को ग्रीन में बंद होता हुआ नजर आया। इसके पीछे एक कारण है। देखिए एक बड़ी खबर इसके अंदर भी हम लोगों को दिखाई दे रही है, जो कि बाजार बंद होने के बाद में ही है। एक बड़ा ऑर्डर जो है कंपनी के हाथ में लगता हुआ नजर आ रहा है, वो भी पाँच साल के लिए। उस ऑर्डर की कीमत बताई जा रही है लगभग दो सौ इक्यावन मिलियन रुपीज़ के आसपास। तो कहने का मतलब है कि ये stocks भी आज भारी उठापटक इसके अंदर भी देखने को मिल सकती है। ये stocks भी आपके रडार पर होना चाहिए। दोस्तों बात करेंगे अगली कंपनी के बारे में, तो भारती एयरटेल। देखिए ये stocks भी चर्चाओं में रहने वाला है, इस stocks को भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। इसके अंदर एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। तो फिलहाल में कल के दिन भी आपने देखा कि लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी आपको stocks के अंदर देखने को मिली है। तो अफ्रीका के अंदर ये कंपनी अपने कारोबार को बढ़ा रही है और जितना भी है आप जानते हैं कि इंडिया के अंदर तो इन्वेस्टमेंट ये करते रहते हैं, तो अफ्रीका के अंदर लगभग 200 मिलियन डॉलर के आसपास जो है ये इन्वेस्टमेंट करने की योजना इन्होंने बनाई है। तो दो चरणों के अंदर ये इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये stocks भी जो है आज आपके रडार पर होना चाहिए। इस stocks के अंदर भी आपको भारी उठापटक देखने को मिल सकती है। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.